एक कैंडिडेट वन कैंडिडेट वन result होगा, एक ज्वाइन नहीं किया तब तो फिर एक साल वैकेंसी रहेगा, वैकेंट रहेगा सीट। एक कट्ठा जमीन लगा है किसी को नौकरी में, एक रुपया लगा है, पोस्टिंग में लगा है। beltron से जो बहाली कर रहा है सब, जो नौकरी कर रहा है लोग, वो सब फर्जी है। पेट में दर्द कर रहा है तो माथा दर्द के दवाई खोज रहे हैं। ये क्या ये क्या तरीका है भाई? मान्यवर tejashwiyadav के माँ पिता के शासनकाल में सारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बंद हो गए थे बिहार में, सब में चरवाहा विद्यालय खोल दिया था एग्रीकल्चर फार्म में जितना जगह था। nitishkumar जी ने ट्रेनिंग स्कूल खोला। क्या, क्या तर्क लोग देते हैं? सुविधा के अनुसार तर्क नहीं दिया। अब भूत आने वाला है तो भूत आने वाला है तो न्यायपालिका नहीं बगले में है, bpsc के बगले में हाई कोर्ट है, या हाई कोर्ट में रिट फाइल कर दीजिएगा।
BPSC TRE 3 की शिक्षक बहाली को देखते हुए रिजल्ट जो है कुछ ही दिन में आना है, लेकिन इससे पहले अभ्यर्थियों के द्वारा कई सारी मांगे उठाई जा रही है। मुख्य मुद्दा जो है वो वन कैंडिडेट वन रिजल्ट का है और ऐसे में ओएमआर जारी करने की बातें जिस तरीके से कही गई है, कहा यह गया है कि जो beltron है उसके द्वारा ओएमआर जारी करवाया जाएगा। इसको लेकर भी अभ्यर्थी लगातार विरोध कर रहे हैं और भी कई सारी मांगें कर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए जदयू MLC nirajkumar है, जुड़ेंगे बात करने। नीरज जी, कैसे देख रहे हैं वन कैंडिडेट वन रिजल्ट की मांग अभ्यर्थी कर रहे हैं?
एक कैंडिडेट वन कैंडिडेट वन result होगा, एक ज्वाइन नहीं किया तब तो फिर एक साल वैकेंसी रहेगा, वैकेंट रहेगा सीट। अरे भाई, एक कट्ठा जमीन लगा है किसी को नौकरी में, एक रुपया लगा है, पोस्टिंग में लगा है, और देश में सबसे ज्यादा शिक्षक छात्र अनुपात में बिहार में बहाली हुई है। और यह भी गौरतलब है कि मान्यवर tejashwiyadav के माँ पिता के शासनकाल में सारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बंद हो गए थे बिहार में, सब में चरवाहा विद्यालय खोल दिया था एग्रीकल्चर फार्म में जितना जगह था। nitishkumar जी ने ट्रेनिंग स्कूल खोला, नियुक्ति की। आज आज हमको गौरव इस बात का है कि उनके द्वारा संस्थागत जो निर्णय लिए गए, आज उसका परिणाम है कि देश में सबसे ज्यादा बहाली हम लोगों ने किया है।
ओएमआर जिस तरीके से जारी करने की बातें कही गई है नीरज जी, इसको लेकर कहा यह जा रहा है कि beltron जारी करेगा, धांधली की बातें आ रही, कहा यह जा रहा है कि beltron के द्वारा जिस तरीके से ओएमआर जारी होगा धांधली होगी, इसमें कितनी सच्चाई?
अब beltron से जो बहाली कर रहा है सब, जो नौकरी कर रहा है लोग, वो सब फर्जी है। पेट में दर्द कर रहा है तो माथा दर्द के दवाई खोज रहे हैं। ये क्या ये क्या तरीका है भाई? ये bpsc को अधिकार प्राप्त है।
जी।
आप bpsc जैसी स्वायत्त संस्था पर सवाल खड़ा कर रहे हैं तो अपनी मेधा पर भरोसा करिए, संस्था को कमजोर करने का प्रयास मत करिए। तो जितने लोग बिहार में बहाल हुए, इन लोग की मेधा गड़बड़ है।
क्या क्या तर्क लोग देते हैं? सुविधा के अनुसार तर्क नहीं दिया। अब भूत आने वाला है तो भूत आने वाला है तो न्यायपालिका नहीं बगले में है, bpsc के बगले में हाई कोर्ट है, या हाई कोर्ट में रिट फाइल कर दीजिएगा।
रिजल्ट से पहले काउंसलिंग की भी मांग कर रहे हैं।
ऐसा हुआ है कहीं? मैंने रिजल्ट हम हम MLC का चुनाव ग्रेजुएट कंस्टिट्यूंसी का लड़ते हैं तो हम हम ज़्यादा फॉर्म जमा कर दिए तब पहले ही हमको दे दीजिए रिजल्ट शीट कि हम MLC हो गए और उसके बाद काउंटिंग करिएगा, वोटिंग कराइएगा। ऐसा ऐसा कोई तर्क होता है? ये सब कोई तर्क है?
अंतिम सवाल रहेगा, सप्लीमेंट्री रिजल्ट की मांग कर रहे अभ्यर्थी, क्या सरकार देगी? क्योंकि फर्स्ट फेज की बहाली में आप लोगों ने सप्लीमेंट्री रिजल्ट कुछ दिया था।
यह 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 कोई आवश्यक शर्त नहीं होता है।
जी।
बिहार ने जब पंचायती राज नगर निकाय में शिक्षक नियमावली बनाया तो उम्र सीमा को शिथिल किया था उस समय। क्यों किया था? उस समय का परिप्रेक्ष्य यह था कि विद्यालय बंद थे, अगर हम वैकेंसी क्रिएट करते, ट्रेनिंग स्कूल के बाद करते, दस साल हमको लगता।
जी।
तो तत्कालीन परिस्थिति में सरकार कोई निर्णय लेती है और वह निर्णय को फिर ठीक भी किया जाता है, उसमें सुधार भी किया जाता है। इसलिए कोई पंच लाइन नहीं होता है कि कोई निर्णय हो गया तो वही लाइन फॉलो अप रहेगा। तो अगर सब कुछ ठीक ही रहता तो सीआरपीसी आईपीसी को बदलने की क्या जरूरत पड़ती है अभी?
आज आयोग घेराव करने की अभ्यर्थी बात कर रहे हैं।
अरे घेराव उराव तो करना ही चाहिए, नेताजी सब का भी कुछ चलना चाहिए ना।
जी। देखिए, मैं बात करने के लिए जदयू MLC nirajkumar थे, अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। वहीं जिस तरीके से थर्ड फेज की बहाली होने उसको लेकर यह साफ कहते हुए नजर आ रहे थे कि घेराव तो करना चाहिए। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।